उयरो फ्रेंट्स व्यलकम्टाओरि यूटूमट्र चैनल इस्टेडिगान that is all okay किivesse इन्तिमेशन लेटर सबी उड़ेक की मिन्सें लेटर नहीं उनके भी जल्द ही intimation letter आ जाएंगे intimation letter के बार dvv बी जो है start हो चुके हैं बहुत से students का dv हो चुका है बहुत से students का भी बाकी है तो students के question आ रहे ते हैं कि sir जो dv के दवरां हमें का certificate ले जाना होगा वो central का लेकर जाना है या फिर state का लेकर जाना है यह question बहुत सारे students का था तो इसको लेकर आज के हमारी वीडियो होने वाली है वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर देगा चैनल को subscriber के बेल आइकन को प्रेस करके रखेगा ताकि आप हमारे वीडियो के सभी notification मिलते रहें अगर आपका कोई doubt है कोई question है या आपको किसी भी चीजें problem आ रही है डीवी में इंजिमेशन लैटर अभी तक नहीं है तो उसके बारे में आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं आपको उसका फूरा solution प्रोवाइड करने की कोसिश करेंगे तो चलिए दोस्तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं आपके पास जोन सा भी का सर्टिफिकेट हो या आपके पास अगर central का सर्टिफिकेट है या state का सर्टिफिकेट है आपने जो भी form fill करते वक्त apply किया था upload किया था वहाँ पर आपको वही का certificate डिवी के लिए लेकर जाना है आपको उसको change नहीं करना है बहुत सारे students ये बोल रहे थे कि sir मेरा state का certificate है और मैंने form fill करते वक्त state का ही लगाया और अब क्या मैं अब central का certificate बन वालू तो आपको central का certificate नहीं बन वाना है जो भी आपने apply के दोरान लगाया था upload किया था वही आपको class certificate डिवी के लिए लेकर जाना है जिन students ने central का use किया है वो central का लेकर जाएंगे और जिन students ने state का class certificate यूज किया था वो state कही car certificate DV के लिए ले कर जाएंगे तो किसी भी stands को car certificate change करने की जरूरत नहीं है जो आपने car certificate लगाया था form fill करते वक्त आपको वही ले कर जाना है आप उसको change मत किजेगा क्योंकि अगर आप उसको change कर लेते हैं तो आपका car certificate form fill करते वक्त अलग हो जाएगा और जब आप DV के लिए ले करते हैंगे वो आपका different होगा तो इस से आपके DV में problem आ सकती है आपका DV cancel भी हो सकता है तो आप उसको change बिल्कुल भी मत किजेगा आपने जो भी form fill करते वक्त car certificate लगाया है वही car certificate certificate आपको लेकर जाना है डिवी के लिए भी आप उसको बिल्कुल भी change मत किजेगा तो दोस्तों आज की वीडियो में यही बताना था कि car certificate आपको कौन सा लेकर जाना है वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देजेगा शेयर कर देजेगा और चैनल पर नहीं आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस कर लेजेगा ताकि आपको हमारी वीडियो के सभी नोटिविक्शन मिलते रहे थैंक यूथ बता है